नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है विग्रम और स्वागतिया आपका हमारे यूटुब चैनल लेर्ण टेक्निकल में इंसिचूट फोर प्लाजमा रिसर्च की तरफ से दोस्तों जोहें वो नोटिफिकेशन जारी करा गया है अप्रींटिस की पोस्त के लिए अवेदन मागे गये हैं ग्रैजिया और टेक्निक्निकिन अप्रेटिस के लिए सब ही भारति आप इंडिया की किसी भी स्टेट किसी भी सीटी से आते तो यहाँ पे जोव अप्लाइ कर सकते हैं अच्छी बात है कि यहां पे किसी तरह का आपका एक्जाम जो है वो नहीं होने वाला है ना ही किसी तरह का जो है आपका इंटेवु होने वाला है और ना ही किसी तरह की आपको फीस देनी है merit list से selection होगी अच्छी opportunity है अगर apprenticeship करना चाहते हैं तो ये बड़ी आमोकाप के लिए हो सकता है आपको क्या करना आपको वीडियो को like कर देना है चैनल को subscribe कर देना है और जो हे वो bell icon को press कर दीजेगा ताकि आने वाली job update आपको सबसे पहले मिल सकें तो हम लोग दोस्तों इसके बारे में बात करते हैं सबसे पहले तो एक चीज़ बता देता हूँ कि graduate वाले भी अवेदन कर सकते हैं और diploma वाले भी अवेदन कर सकते हैं अगर आपने degree करी हुए diploma करा हुए दोनों के लिए यहाँ पे recruitment है ब्राचिस कौन कौन सी है computer engineering, civil engineering, electrical engineering, electronics and telecommunication mechanical engineering और instrumentation and control engineering यह graduate और apprentice दोनों की ब्राचिसे total number पोस्त इतनी जादा नहीं है total में लाके 18 पोस्त हैं गांधी नगर में यह वो होगी आपकी apprenticeship अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तों specialization में यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया है बाकी qualification आपको पता है diploma, degree, BE, beta अगर आपने फर्स क्लास में करी हुई है तो आप apply कर सकते हैं diploma बाले भी और degree बाले भी maximum में age limit 26 साल रखीगी बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है SCST को 5 साल की और 3 साल की OBC candidate को जो है वो दी जाएगी और person with disability को 10 साल तक की age lexation जो है वो government rule के हिसाब से दी जाती है stipend भी इसमें दोस्तों जो है आपको अच्छा मिल रहा है 9,000 per month अगर आप graduate apprentice के लिए वे दिन करते हैं अगर आप degree holder है 8,000 per month अगर आप जो है वो technician apprentice के लिए अप्लाई करते है यानि कि अगर आप diploma वाले है तो 8,000 per month आपको stipend मिल जाएगा एक साल का यह जो है वो period रहने वाला है जिसके दरान आपको सीखने के साथ stipend भी मिलेगा 2018 और 2019 वाले ही अवेदन कर सकते अगर आपने 2017 या उससे पहले करी हुई है degree अपनी या diploma तो आप अवेदन नहीं कर सकते है purely merit basis पे जो है वो यह आपका selection होगा किसी भी तरह का over mode से आपका selection नहीं होगा ना आपका exam होगा ना आपका interview होगा सिर्फ document verify करी जाएंगे आपको बुला के और जो लोग जो हे वो shortlisted हो जाएंगे उनको जो हे वो display कर देंगे अपनी website पर उनके नाम 39 2019 को और 7 10 2019 को जो हे document verification के लिए लोगों को बुला लिया जाएगा बात करते दोस्तों apply कैसे करना है तो यहाँ पे अपने आपको इन्रोल करने के बाद आपको यहाँ पे इस लिंक पे आपके अपलाई कर देना है online more से 25 2019 लास्टेट है इसी से पहले पहले आपको आवेदन करना है फिर भी अगर आपको कोई problem आती है तो आप इन number पे और यह वाले email पे कर सकते हैं बाकी अलग से link आपको सारे important में description में देतूंगा तांकि आपको कुई परेशानी ना आए तो यही दूस्तो लिख है कि notification में अगर apprenticeship करना चाहते हैं तो यह अच्छी opportunity है आपके पास करने की thank you very much इस video को देखने के लिए आशेगरतों का अपको वीडियो पसंद आई होगी समझ आई होगी वीडियो से related कुछ पूछना चाहते हैं तो comment section में पूछ सकते हैं channel को subscribe करें मिलते हैं next video में